हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने ही चैनल target win fantasy पर। तो यहाँ पर इस वीडियो में आप देखने वाले हैं CVCC versus LCC के बीच BYJU'S mcl t20 का जो सत्रह मैच खेला जाने वाला है उसके प्रीव्यू। तो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं ग्राउंड का वेदर रिपोर्ट, साथ में यहाँ पर पिच रिपोर्ट कैसे रहने वाले हैं, यहाँ पर पेसर फ्रेंडली पिच रहने वाला है या स्पिनर फ्रेंडली पिच रहने वाला है, रन्स होंगे कि नहीं, सारे बात यहाँ पर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। उसके साथ स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम भी बनाएंगे, जहाँ पर आपके लिए कौन-कौन से प्लेयर अच्छे परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिलेंगे। उसके साथ स्मॉल लीग का जो सेफ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी का ऑप्शंस, और ग्रैंड लीग्स में आप कौन-कौन से प्लेयर को ले सकते हो, कौन-कौन से प्लेयर को आप ड्रॉप, ड्रॉप कर सकते हो, सारे के सारे बातें यहाँ पर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा का पूरा देखिए, जैसे कि आपके पास एक अच्छा नॉलेज आए और आप खुद एक अच्छी टीम बना सकते हो। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर 21 अप्रैल को ये मैच खेला जाएगा सुबह 9 बजे। यहाँ पर क्लाउडी वेदर रहने वाला है, ब-, बारिश का आने का चांसेस है। जैसा कि आज दो मैच अबंडन हो गए हैं, आ, अगर कल कोई ऐसा न्यूज आए तो हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, सारे के सारे न्यू-, न्यूज, बारिश के चांसेस, पिच रिपोर्ट जो टॉस से पहले आते हैं उसको जानने के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। वहाँ पर आपको एक और चीज़ भी मिल जाएंगे, जो कि जिस फाइनल टीम्स के साथ हम खेलते हैं वो फाइनल टीम हम टेलीग्राम पे शेयर कर देते हैं, आपको वहाँ से बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। तो अब एक का, काम कीजिए, यहाँ पर टेलीग्राम पर जाइए, at the rate target win fantasy लिख के सर्च कीजिए, वहाँ से आप इजीली ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर लिंक मिल जाएंगे आपको, एक बार क्लिक करके एक सेकंड के अंदर आसानी से ज्वाइन हो सकते हैं। तो देरी ना करके अभी के अभी ज्वाइन हो जाइए। तो चलते हैं यहाँ पर वेदर की तरफ। तो क्लाउडी वेदर रहने वाला है, अगर बारिश की चांसेस हो, अगर कोई न्यूज आए तो हमको टेलीग्राम पर जरूर बता देंगे। वेन्यू यहाँ पर एक ही वेन्यू रहने वाला है, जहाँ पर, अ, इस टी ट्वेंटी लीग का सारे के सारे मैचेस खेले जाने वाले हैं। सुआका क्रिकेट ग्राउंड मिजोरम, इंडिया का ये ग्राउंड रहने वाले हैं। एवरेज को देख लीजिए, यहाँ पर 99 से लेकर 110 तक यहाँ पर फास्ट इनिंग्स का स्कोर रहने वाले हैं। जहाँ पर कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा रन स्कोर नहीं होते हैं, विकेट्स बहुत निकलते हैं, इसलिए आपके टीम पर ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर और बॉलर्स रहना चाहिए। अच्छी, अच्छी तरफ से जो बॉलर्स और ऑलराउंडर सबको मिलेंगे वो आपकी टीम पर रहना चाहिए। Chingabeng cricket club versus Langmawl cricket club दोनों के बीच में ये मैच खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, बॉलिंग फ्रेंडली पिच हमने आपको बता ही दिया कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा रन्स नहीं होते हैं, इसलिए यहाँ पर बॉलिंग फ्रेंडली पिच आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आपको, आपके टीम पर बहुत बहुत अच्छी अच्छी बॉलर यहाँ पर रखना पड़ेगा। तो टेलीग्राम के बाद हमने कर लिया है। अभी चलते हैं यहाँ पर CVCC की तरफ, प्रॉब्लम पे से यहाँ पर देख लेते हैं विथ करंट प्लेयर स्टैट्स। देख लीजिए यहाँ पर लाल रुआदी का लाल यहाँ पर ओपन करने वाला है। लाल रुआदी की बात करें, लास्ट दो मैचों में 22 रन और 1 रन बनाया है, ठीक ठाक फॉर्म पर है। लाल तेपुया लास्ट दो मैचों में 18 रन और 6 रन बनाया। नंबर 3 पर आपको देखने को मिलेगा अभय सिंह, जो कि लास्ट दो मैचों में 4 रन 3 रन, मतलब अच्छे फॉर्म पर नहीं है, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। नंबर 4 पर आपको देखने को मिलेगा के वैन लाल रुआटा, 22 रन और 34 रन दो मैचों में अच्छे खेला है, अच्छे फॉर्म पर है।
एल रालते की बात करें लास्ट दो मैचों में आठ रन और जीरो रन, साथ में दो विकेट निकाला है, मतलब ठीक ठाक कर लेते हैं। एस लामा की बात करें आपके लिए एक बहुत बढ़िया कैप्टनसी की चॉइस और वाइस कैप्टनसी की चॉइस बन जाएंगे स्मॉल लीग पर। इसका फॉर्म आप देखिए, लास्ट दो मैचों में पैंतालीस अड़तालीस रन, साथ में दो विकेट भी निकाला है, तो इसलिए आपके पास एक बहुत बड़े ऑप्शन बन जाएंगे एस लामा, जो कि है सुमित लामा। यहाँ पर नंबर सात पर बात करें लाल तुलंगा, लास्ट मैच में यहाँ पर सात रन साथ में दो विकेट निकाला है, आपके लिए एक अच्छी ऑप्शन बन सकते हैं क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों तरफ से आपको पॉइंट दे सकते हैं। आठ नंबर पर यहाँ बात करें आर छेत्री की, लास्ट दो मैचों में बारह रन सोलह रन, साथ में एक विकेट भी निकाला है, तो इसलिए ये भी आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। नंबर नौ की बात करें आर रालते जूनियर, लास्ट मैच में दो विकेट निकाला है, आपके लिए बहुत बड़े ऑप्शन हो सकते हैं। नंबर दस की बात करें यहाँ पर डब्ल्यू पेसेव, लास्ट मैच में छः रन बनाया, उतना अच्छा फॉर्म पर नहीं है, आप इसको इग्नोर कर सकते हैं। लाल थल मोहना यहाँ पर बात करें लास्ट दो मैचों में जीरो रन और एक रन बनाया है, तो यहाँ से देखिए R Ralte junior, R Chhetri, S Lama, A Ralte, in players को आपको मतलब आपकी टीम पर लेना ही लेना है। इनको चार ओवर भी मिलेंगे, साथ में बैटिंग करने का भी मौका आएगा। साथ में यहाँ पर आप लालते पुया को भी ले सकते हो और के भैनलाल दुआटा को भी ले सकते हो। जो ये छः प्लेयर्स का नाम हमने अभी बताया, इसको आपकी स्मॉल लीग की टीम पर लेना चाहिए, मास्ट भी पिक रहेंगे आपकी टीम पर। तो चलते हैं यहाँ पर एलसीसी की तरफ से एक बार प्रोबेबल प्लेइंग से देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर ए जोशी रहेंगे, लास्ट मैच में नौ रन बनाया है। साथ में यहाँ पर एच लाल बिया क्लुआ जो है विकेट कीपरिंग सेक्शन पर पंद्रह रन और एक रन बनाया है दो मैचों में। यहाँ पर नंबर तीन पर आप रहने वाले हैं लाल बिया केवला, जो कि लास्ट दो मैचों में आठ रन पच्चीस रन, साथ में एक विकेट और तीन विकेट, टोटल चार विकेट निकाला है। एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। चार नंबर पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लाल डोन फेला, जो कि लास्ट दो मैचों में बाईस रन साथ में सात रन, दो मैचों में अच्छा मतलब अच्छा बैटिंग में टच में है। लास्ट दो मैचों में दो विकेट निकाला एक एक करके, अच्छे फॉर्म पर है। जायथन मोहिया नंबर पाँच पर आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर लास्ट दो मैचों में अच्छा खासा रन नहीं कर रहा है, जीरो रन और सात रन, एक विकेट निकाला है। नंबर छः पर बात करें एम रालते की, विकेट कीपिंग ऑप्शन में इसको भी आप मिल जाएंगे। दो मैचों में नौ रन और आठ रन बनाया है। नंबर सात की बात करें लाल रेम पुइया, दो मैचों में चार रन सैंतालीस रन, साथ में दो एक एक करके दो विकेट भी निकाला है। और नंबर आठ की बात करें डी मालसम तुलंगा, यहाँ पर लास्ट मैच में सोलह रन बनाया है। नंबर नौ की बात करें लाल चना है, लास्ट दो मैच में चार रन तीन रन और साथ में एक विकेट भी निकाला। नंबर दस की बात करें आल लाल फेला, लास्ट मैच में एक विकेट निकाला। जे बहन लाल दुआटा, कुछ इनके पास से कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं आया लास्ट मैच में। तो फिलहाल देखिए सी एल सी सी की तरफ से कौन कौन से प्लेयर आपके स्मॉल लीग की टीम पर मस्ट भी पिक रहना चाहिए, देख लीजिए। लाल नून फेला है यहाँ पर मेरे हिसाब से एम रालते है, लालते पुया है, लाल रेम पुया है, लाल चना है। यहाँ पर ए जोशी अगर ओपनिंग करे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, नहीं तो आप इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। यहाँ पर एच लाल बिया खुआ, ये आपके लिए अच्छे परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो अभी एक बार देख लो यहाँ पर स्मॉल लीग का जो सेफ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की चॉइस रहने वाले हैं, आपको कौन कौन से प्लेयर यहाँ पर मिलेंगे एक बार देख लीजिए। जी लाल बिया क्लेवा है, सुमित लामा है, बी लाल फेला है, लाल डम्पिया है। तो ये चार चार प्लेयर्स को आप स्मॉल लीग पर जरूर कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाइए। देखिए यहाँ से चार प्लेयर्स को तो हमने सेफ बताया, लेकिन आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर अगर आप ग्रैंड लीग्स खेल रहे हो बीस टीम टीम के साथ, तो यहाँ पर आप ग्यारह प्लेयर्स को लेकर अच्छा टीम बनाओ। वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, दो दो करके प्लेयर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन लेके रोटेशन कर सकते हो। नहीं तो यहाँ पर आप जाके देखो ग्रैंड लीग इसकी थोड़ा बात कर लो। यहाँ पर आर लालिन फेला है, लाल हुरैया रालते, एल खियांगते है, के भेंडाल दुआटा। तो ये चार प्लेयर्स जो है ग्रैंड लीग्स के प्लेयर है। तो यहाँ पर देखिए ग्यारह प्लेयर्स को लेके आप पहले एक अच्छा सा स्मॉल लीग का टीम बना लो। फिर आपको क्या करना है, एक दो प्लेयर्स को यहाँ पर जो safe captaincy vice captain option है, यहाँ से एक दो प्लेयर्स को लो और उनको रोटेशन में कैप्टनसी और वाइस वाइस कैप्टनसी बनाते हुए टीम मतलब टीम बना लो। उसके बाद आपको एक बार और एक काम करना है कि यहाँ से जो चार ग्रैंड लीग्स के पिक्स हमने अभी बताया, इनको एक एक करके रोटेशन कर लो। जैसा कि आप एक टीम पर लालरिन फेला को पिक कर लिए, एक टीम पर भैनलाल रुआटा को ले लिए और एक टीम पर खियांगते को पिक कर लिए, एक एल टीम पर लालते को पिक कर लिए। और एक बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि जहाँ पर आप एक दो को रख रहे हो वहाँ पर एक और एक दो को छोड़ देना, क्योंकि नहीं तो आपके पास सेफ टीम नहीं बनेंगे। एक सेफ टीम भी रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो प्लेयर्स यहाँ पर परफॉर्मेंस करते हुए आ रहे हैं वही आके आगे जाकर आपको जिताएंगे, आगे जाकर आपको परफॉर्म करते हुए देखने को मिलेंगे। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ये चार बिल्कुल सेफ ऑप्शन के साथ जाइए एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। साथ में आप थोड़ा रिस्की के मतलब रिस्की ऑप्शन पर यहाँ पर ये चार ऑप्शन के साथ जाइए, लेकिन वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग्स पर, क्योंकि ग्रैंड लीग में ये प्लेयर अच्छी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी चॉइस रहने वाले हैं। लाल फेला की बात करें, चार ओवर मिल रहा है इनको। खियांगते अगर खेले तो इनको भी चार ओवर मिल जाएंगे, नहीं तो यहाँ पर रालते भी चार ओवर डालते हैं। और यहाँ से सुमित लामा जो है बहुत ही बढ़िया कैप्टनसी का ऑप्शन है, हमने आपको बता ही दिया, साथ में चार ओवर भी डालेंगे। लाल फेला भी चार ओवर डालते हैं यहाँ पर, और लाल पुया दो तीन ओवर बॉल डालते हैं, लेकिन दो दो मतलब दो और तीन राउंड बैटिंग करने आ रहा है, तो इसलिए ये भी आपके लिए बहुत बड़े ऑप्शन बन जाएंगे। तो फिलहाल ये रहेगा स्टैट्स और लिसन फॉर्म्स की बात। चलते हैं टीम की तरफ, वहाँ पर हमने एक टीम बनाएंगे, लेकिन वो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ डेमो टीम रहने वाला है। फाइनल टीम के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए एक बार ड्रीम इलेवन की तरफ वहाँ पर देख लेते हैं। विकेट पर सेक्शन में आपको मिल जाएंगे एम रालते, एच लाल बिया खलुआ, लाल दुआद्रिका। तो इनमें से हमारे टीम पर रहने वाले हैं लाल बिया खलुआ, जो कि बिल्कुल सेफ है। देखिए 92% लोगों ने इनको पिक करके रखा है। 16% वाला प्लेयर, 17% वाला प्लेयर, जो दो प्लेयर है इनको हमने पिक नहीं करेंगे क्योंकि ये बहुत ही रिस्की हो जाएंगे। आप चाहे तो ग्रैंड लीग पर इनको पिक कर सकते हो, अगर आपके पास बहुत ही रिस्की जाने का मतलब कॉन्फिडेंस है आप जा सकते हो, नहीं तो बिल्कुल सेफ जाइए लाल बिया खलुआ को लेके। चलते हैं बैटिंग ऑप्शन की तरफ। तो यहाँ पर हमारे टीम पर रहने वाले हैं मालसोम तुलंगा, यहाँ पर वैंडल दुआटा और यहाँ से हमारे टीम पर रहने वाले लालडिन फेला। ये हमने एक थोड़े लेस परसेंट का प्लेयर लिया क्योंकि हम हमारे पास फिलहाल दो हाई परसेंटेज वाला बैट्समैन है, लेकिन एक मतलब एक को तो लेना ही पड़ेगा बैटिंग सेक्शन पर, तो इसलिए यहाँ पर अड़तीस है, फोर परसेंट है, ट्वेंटी वन परसेंट है, इसलिए हमने ट्वेंटी फोर फाइव परसेंट वाला प्लेयर को चूज़ किया। फिलहाल बैटिंग सेक्शन पर हमारे टीम पर यही रहने वाले हैं। यहाँ से आपके पास ऑप्शन में रहने वाले हैं जयथन मोया, ए सिंह, अभय, तो ये प्लेयर्स आपके लिए ग्रैंड लीग्स पर रिस्की ऑप्शन पर रहने वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन की तरफ एक बार चलते हैं, यहाँ पर लाल बिया खेबला रहने वाले हैं, ए सलामा, लाल लून फेला और यहाँ से लाल रिम्पुया, ये चार ऑप्शन जो कि हमने बेस्ट प्लेयर को, बेस्ट ऑलराउंडर को पिक कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ से एल लालते को ट्राई कर सकते हो as a grand league player, और छेत्री को भी ग्रैंड लीग्स पर ट्राई कीजिए। देखिए इनका परसेंटेज सिर्फ zero point eight two percent है। अगर आपके पास मतलब कॉन्फिडेंस है कि आप ग्रैंड लीग्स पर थोड़ा रिस्क ले सकते हो, ज़्यादा रिस्क ले सकते हो, आप इनको कैप्टन बनाकर जाइए। पता नहीं अगर चार ओवर बॉलिंग कर जाए, दो तीन विकेट ले जाए तो आपके पास वन साइडेड विनिंग होने का चांसेस बन जाएंगे। चलते हैं बॉलिंग ऑप्शन की तरफ, तो बॉलिंग ऑप्शन पर हमारे टीम पर रहने वाले हैं लालरिन छना, आर रालते जूनियर। यहाँ पर जो सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं लालथन मोमा, डब्ल्यू पी साहू और, और जो प्लेयर्स यहाँ पर है जो कि रिस्की ऑप्शन पर है, देखिए यहाँ पर रिन संग जेला, तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन नहीं रहने वाला है। तो फिलहाल हमारे टीम पर ये प्लेयर्स रहने वाले हैं। यहाँ पर एक बार देख लीजिए सेफ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी ऑप्शन जो कि लालबिया खेबला और एस लामा आपके लिए बहुत ही सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं। देखिए इनका परसेंटेज है sixty point six seven percent, इसका परसेंटेज forty nine point seven eight percent. तो एक बार सेव करके आपको प्रीव्यू दिखा देता हूँ, वहाँ पर आपको ग्रैंड लीग्स पर क्या क्या करना है वो डिस्कस करेंगे। देखिए एच लाल बिया खुआ है, मालसोम तुलंगा है, लालडिन फेला है, वैंडल दुआटा है, लालडिन पुया, लालबिया खेबला, बी लालडुन फेला, एस लामा, सुमित लामा, लालडिन चेना, लालथान मामा आर रालते जूनियर। तो ये प्लेयर्स को आप स्मॉल लीग पर बिल्कुल रख, रख सकते हो। अभी ग्रैंड लीग्स की थोड़ा बात कर ले, लालडिन पुया को आप वैसी और कैप्टन बना सकते हो, लालडिन फेना के साथ आप जा सकते हो। यहाँ पर एक दो प्लेयर्स को रोटेशन करते हुए आप ग्रैंड लीग्स में चेंज कर लेना, ताकि ग्यारह, ग्यारह प्लेयर्स को लेके पहले सेफ टीम बनाओ और एक दो प्लेयर्स को रोटेशन में रखो, ताकि आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्बिनेशन हो जिसके साथ आप ग्रैंड लीग विन कर सकते हो। तो फ्रेंड्स अभी तक इतना ही, ये हमारा डेमो टीम रहेगा। फाइनल टीम के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, तो जाइए अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक में टच करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ यहाँ पर बेल आइकन को दबाना मत भूलना, क्योंकि आने वाले सारे वीडियो सब तक पहले पहुँच जाएंगे। तो थैंक यू, अच्छा सा टीम बनाओ, अच्छा सा विनिंग करो। Thank you so much, all the best.